न्यूमेरिकल को करने से पहले हम एक छोटा सा कंसेप्ट सीखेंगे कि आपने इलेवेंथ में सदिश पढ़ा है। सदिश में ये पढ़ा है कि अगर ये ओरिजिन है, मतलब कि मध्य बिंदु है, तो इसके राइट में जाओगे तो एक्स अक्ष की पॉजिटिव अक्ष होगी और जिसको सदिश में क्या लिखा जाता है, आई केप। और इसके लेफ्ट में जाओगे तो एक्स की ऋणात्मक अक्ष होगी जिसको क्या लिखा जाता है, माइनस के आई केप लिखते हैं। तो यदि कोई बल किसी मध्य बिंदु के राइट दिशा में लग रहा है तो उसको लिखेंगे एफ वेक्टर या एफ ऑफ आई केप, और अगर वो इसके लेफ्ट में लगेगा तो उसको लिखा जाएगा F of minus I cap. आपके पास ये सदिश में लिखने का तरीका है। उदाहरण संख्या जो एक पॉइंट ग्यारह है ये बेसिकली अध्यारोपण के सिद्धांत पर काम करेगा। आपके पास क्या बोला है, चार समान आवेश है, मतलब प्रत्येक आवेश का मान क्या है, बराबर। तो पहला आवेश मैं क्यू वन मानूंगा, दूसरा क्यू टू, तीसरा क्यू थ्री, चौथा क्यू फोर, और सबका मान क्या मान लूँगा, क्यू, क्योंकि उसका मान कितना है, दो माइक्रो कूलाम, और माइक्रो हटाते हैं दस की घात माइनस छः कूलाम आता है। एक्स अक्ष पर स्थित है, एक्स पे है, और इनकी स्थितियाँ क्रमशः क्या है, जीरो सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर और आठ सेंटीमीटर दूरी पर है। तो पहले इनको हम बना लेते हैं अक्ष के ऊपर। ये एक्सिस है आपके पास, और यहाँ पे आपके पास जीरो सेंटीमीटर के ऊपर प्रथम आवेश क्या मान लिया, क्यू वन, फिर दो सेंटीमीटर के ऊपर तृतीय आवेश क्यू टू, फिर आपके पास चार सेंटीमीटर के ऊपर तृतीय आवेश क्यू थ्री, और फिर आठ सेंटीमीटर के ऊपर चौथा आवेश क्यू फोर। बोला है दो सेंटीमीटर पर स्थित आवेश पर परिणामी बल ज्ञात करो। तो ये रहा दो सेंटीमीटर, मतलब हमारा मध्य ये है, हमें इस पे गणना करनी है, ठीक है। तो इस Q2 आवेश को छोड़कर इसके चारों ओर अब कुल कितने आवेश हैं? सर Q2 को छोड़ेंगे एक तो कौन है Q1, एक है Q3 और एक कौन है Q4। तो ये सभी जो बचे हुए आवेश हैं Q2 को छोड़कर वो सभी इस पे क्या लगाएंगे, बल। चूंकि सारे आवेश धनात्मक हैं तो सब में प्रतिकर्षणी बल लगेगा। तो सबसे पहले जो Q1 है वो Q2 को प्रतिकर्षित करेगा और वो प्रतिकर्षण बल इस दिशा में होगा। तो उस बल की मान क्या होगा, F21 vector. प्रथम आवेश ने द्वितीय को क्या किया, प्रतिकर्षित। ये दूरी कितनी है, सही ये दूरी है दो सेंटीमीटर, मतलब दो गुना दस की घात माइनस दो मीटर की दूरी है। तो हम लिख सकते हैं एफ टू वन वेक्टर का मान कितना है, वो है कितना के, प्रथम आवेश कितना है क्यू वन, द्वितीय आवेश कितना है क्यू टू बट्टा उनके मध्य की दूरी दो गुणा दस की घात माइनस दो का क्या होल स्क्वायर। साथ ही साथ दिशा भी लिखोगे। अब ये अगर आपने ओरिजिन माना है, केंद्र माना है, तो ये बल इस केंद्र के राइट हैंड पे जा रहा है, इसलिए क्या लगाओगे, प्लस के आई केप।
अगला, फिर ये जो Q3 है ये भी क्या करेगा, Q2 को प्रतिकर्षित करेगा, लेकिन इसके प्रतिकर्षण की दिशा इधर होगी। Q3 Q2 पे कौन सा बल लगा रहा है, प्रतिकर्षण बल कितना होगा, F23 vector, ठीक है। दूसरा, Q2 और Q3 के मध्य की दूरी कितनी होगी सर, ये है चार सेंटीमीटर पे, ये है दो सेंटीमीटर, चार और दो का अंतर कितना हो गया, दो सेंटीमीटर, तो ये दूरी है दो गुणा दस की घात माइनस दो मीटर। हम एफ टू थ्री वेक्टर का मान निकालेंगे कितना, के। आवेश कौन कौन है, एक तो Q2 है, एक Q3 है, Q2 और Q3 के मध्य की दूरी कितनी है, दो गुणा दस की घात माइनस दो का क्या होल स्क्वायर, और ये ओरिजिन के लेफ्ट में लग रहा है इसलिए क्या लिखोगे, माइनस के आई के। इसी प्रकार से ये जो आपके पास कौन सा आवेश है, ये आवेश है कौन सा आपके पास, Q4, ये Q4 भी क्या करने वाला है आपके पास, Q2 को प्रतिकर्षित, और ये प्रतिकर्षण बल कितना होगा, ये प्रतिकर्षण बल होगा आपके पास एफ टू फोर वेक्टर। अब इस एफ टू फोर वेक्टर का मान कितना होगा, उसके लिए हमें चाहिए टू से लेके फोर तक के मध्य की दूरी। तो ये है टू सेंटीमीटर के ऊपर, ये है एट सेंटीमीटर के ऊपर, दो और आठ सेंटीमीटर के मध्य दूरी कितनी होगी, छः सेंटीमीटर, तो छः गुणा दस की घात माइनस दो मीटर, मैं मीटर में कन्वर्ट करके लिख रहा हूँ डायरेक्टली आपके पास। मुझे बल निकालना है किसका, एफ टू फोर वेक्टर, तो ये लग रहा है के क्यू टू आवेश, क्यू फोर आवेश, क्यू टू और क्यू फोर के मध्य की दूरी, क्यू टू और क्यू फोर के मध्य की दूरी कितनी है, छः गुणा दस की घात माइनस दो का होल स्क्वायर, और ये भी ओरिजिन के लेफ्ट में जा रहा है इसलिए क्या लिखोगे, माइनस के आई के आपके पास। अब देखिए अध्यारोपण का सिद्धांत ये कहता है कि अगर एक बिंदु पे बहुत सारे बल लग रहे हैं, और यहाँ पे कितने बल लग रहे हैं, एक, दो और तीन बल लग रहे हैं, तो जो परिणामी बल होगा, मतलब जो नेट फोर्स होगा, वो उन सभी बलों के सदिश योग के बराबर होगा। तो पहला बल लिखो एफ टू वन वेक्टर, दूसरा बल लिखो एफ टू थ्री वेक्टर, तीसरा लिखो एफ टू फोर वेक्टर। सबका क्या कर दिया, सदिश योग। एफ टू वन वेक्टर की वैल्यू पुट करेंगे कितनी, के क्यू वन क्यू टू, देखो ध्यान से देखिए, के क्यू वन क्यू टू, लेकिन Q one Q two Q three Q four सब बराबर है, सबको क्या लिख सकता हूँ मैं, क्यू लिख सकता हूँ। तो यही बात मैं यहाँ करने वाला हूँ, के क्यू गुणा क्यू लिखूंगा मैं, तो ये हो जाएगा क्यू स्क्वायर बट्टा दो गुणा दस की घात माइनस दो का होल स्क्वायर, और क्या चल रहा है, प्लस का आई के। देखो के क्यू गुणा क्यू क्यू स्क्वायर, दो गुणा दस की घात माइनस दो का होल स्क्वायर और प्लस है कितना, आई के। दूसरा बल देखो कैसा है, माइनस का, इसलिए साइन कैसा आ जाएगा, माइनस के। फिर Q2 और Q3 बराबर और कितना है, Q, तो Q गुणा Q क्या हो जाएगा यहाँ पे भी Q square, तो कितना हो जाएगा के क्यू स्क्वायर बट्टा दो गुणा दस की घात माइनस दो का whole square of I cap भाई उसका माइनस साइन तो आगे चला गया। अगले बल में भी साइन कैसा है, माइनस का आपके पास, तो ये कितना होगा माइनस के के क्यू टू और क्यू फोर तो बराबर है, इसलिए Q square I cap upon में छः गुणा दस की घात माइनस दो का होल स्क्वायर। ये जितना पॉजिटिव उतना नेगेटिव कट गया, बचा क्या आपके पास माइनस के Q square of I cap upon छः गुणा दस की घात माइनस दो का होल स्क्वायर। ओपन करेंगे, के का मान होता है नौ गुणा दस की घात नौ, क्यू, क्यू का मान कितना दे रखा है दो गुणा दस की घात माइनस छः, तो दो का स्क्वायर चार, दस की घात माइनस छः का स्क्वायर दस की घात माइनस बारह, गुणा में क्या चल रहा है आई कैप बट्टा छः का स्क्वायर कितना हो जाएगा छत्तीस गुणा दस की घात माइनस दो का स्क्वायर दस की घात माइनस चार, नौ चौक छत्तीस, छत्तीस छत्तीस कैंसिल आउट, माइनस चार माइनस बारह माइनस आठ बचे, प्लस नौ माइनस आठ प्लस का एक बच जाएगा मतलब कि दस, और साइन क्या चल रहा है माइनस का, माइनस ऑफ आई कैप, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं दस माइनस आई कैप, और ये आपने क्या निकाला परिणामी बल, बल का मात्रा क्या होता है न्यूटन। Answer, thank you.